हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर आपको बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम यहाँ पर बात करने वाले हैं यूपी scholarship शैक्षिक सत्र 2020 से से संबंधित आपकी scholarship फॉर्म के करेक्शन से संबंधित महत्वपूर्ण और लेटेस्ट अपडेट के बारे में। आप इस वीडियो को एंड तक कंप्लीट देखिए, इस वीडियो को अपने अदर फ्रेंड्स के साथ जरूर शेयर कर दीजिए और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो यूपी scholarship से संबंधित पल पल की अपडेट के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। सो चलिए फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। काफ़ी स्टूडेंट्स के फॉर्म में करेक्शन होने के लिए है, बट काफ़ी स्टूडेंट्स ऐसे भी हैं जिनके फॉर्म में करेक्शन होने के लिए नहीं है, यानी कि उनका जो फॉर्म है वो बिल्कुल सही है, सब कुछ बिल्कुल सही फिल किया हुआ है, बट फिर भी उनके फॉर्म में करेक्शन करने का जो ऑप्शन है वो एक्टिवेट है, यानी कि करेक्शन करने के लिए दिखा रहा है। तो ऐसे स्टूडेंट्स काफ़ी ज़्यादा परेशान हैं। उन स्टूडेंट्स के कमेंट्स आ रहे हैं कि हमारा फॉर्म सब कुछ सही होने के बाद भी हमारे फॉर्म में करेक्शन करने का जो ऑप्शन है वो ओपन हो रहा है। तो दोस्तों यदि आपके फॉर्म में सब कुछ सही है, आपको पता है कि मैंने सारी डिटेल्स बिल्कुल सही फिल की है, बट फिर भी करेक्शन करने का ऑप्शन आ रहा है, तो आप बिल्कुल भी करेक्शन ना करें। जी हाँ दोस्तों, आप बिल्कुल शांत रहें और बिल्कुल भी घबराएं नहीं। जी हाँ दोस्तों, बिल्कुल फालतू में आपको करेक्शन नहीं करना है, अन्यथा आपके साथ और भी दुर्घटना घट सकती हैं। जी हाँ दोस्तों, यदि आपको पता है कि मैंने सारी डिटेल्स बिल्कुल सही फिल की है तो किसी भी तरह का ऑनलाइन करेक्शन ना करें, इससे आपको लाभ होने के बजाय हानि हो सकती है। क्योंकि कई बार क्या होता है, सभी स्टूडेंट्स के फॉर्म में एक जैसी जो प्रॉब्लम्स है वो आ जाती हैं, जैसे कि enrolment roll number not verified वहाँ पर बताता है, ठीक है, enrolment roll number not matched with university uploaded data ये लिखा हुआ आता है। ये जो प्रॉब्लम है ये मैक्सिमम 80% स्टूडेंट्स के फॉर्म में दिखाई देती है, बट ज़्यादातर स्टूडेंट्स के इनरोलमेंट नंबर जो होते हैं वो सही होते हैं, फिर भी ये प्रॉब्लम हर साल आती है। तो आप बेवजह करेक्शन करने की कोशिश ना करें। यदि आपने इनरोलमेंट नंबर सही फिल किया है या और कोई चीज़ बिल्कुल सही फिल की है, फिर भी वहाँ पर करेक्शन करने के लिए बता रहा है या गलत दिखा रहा है, तो आप उसके लिए कॉलेज में एप्लीकेशन दे दीजिए, बट ऑनलाइन करेक्शन मत करिए जब तक आपको ये कंफर्म ना हो कि ये चीज़ गलत है। जब कोई चीज़ गलत हो तभी उसी कंडीशन में आपको ऑनलाइन करेक्शन करना है। काफ़ी स्टूडेंट्स से इस वजह से परेशान हैं कि उन्होंने सारी चीज़ें फिल की हैं बट फिर भी उनको करेक्शन करने के लिए बता रहा है। तो मैं बार बार आपको बता रहा हूँ कि आप बेवजह करेक्शन ना कीजिए। यदि सब कुछ सही है उसके बाद भी यदि आपके फॉर्म में किसी भी तरह की प्रॉब्लम हो रही है, पिछले साल भी यही देखने के लिए मिला था, मैं स्वयं एक स्टूडेंट्स हूँ और मैंने भी एक कोर्स किया था पिछले साल, तो उसमें भी मुझे ये प्रॉब्लम हुई थी, तो मैंने भी कोई ऑनलाइन करेक्शन नहीं किया था, बट कि कॉलेज में ही एप्लीकेशन दी थी। उसके बाद सारी चीज़ें जो थी वो सही हो गई थी, स्क्रूटनी रिजल्ट भी बिल्कुल करेक्ट हो गया था, ठीक है। तो ऐसे में आपको ऑनलाइन करेक्शन तभी करना है जब आपको पता है कि मैंने ये चीज़ गलत फिल की है। उसके बाद कुछ स्टूडेंट से यहाँ पर फॉर्म संशोधन के नाम पर पैसे भी मांगे जा रहे हैं। चलिए मैं एक स्क्रीनशॉट आपको दिखाता हूँ। दोस्तों अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज़ इस वीडियो को अपने अदर फ्रेंड्स के साथ भी शेयर कर दीजिए और इसी तरह की जुड़ी हर छोटी बड़ी लेटेस्ट अपडेट के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए। आप स्क्रीन पर देख सकते होंगे एक यहाँ पर भाई का कमेंट्स है, विवेक सिंह जी हैं, इन्होंने बोला है कि high school roll number not match दिखा रहा है। तो इसके लिए दोस्तों मैं बता दूँ, हाई स्कूल का रोल नंबर मैच कराने के लिए, मान लीजिए आपका रोल नंबर मैच नहीं हो रहा है तो आप उसे मैच कराने के लिए ऑनलाइन तो कोई करेक्शन होता नहीं है, क्योंकि हाई स्कूल की जो डिटेल्स है उसमें आप ऑनलाइन अपने फॉर्म में किसी भी तरह का संशोधन नहीं कर सकते हैं। इसके लिए केवल और केवल आप कॉलेज में एप्लीकेशन ही दे सकते हैं, इसके अलावा और कोई चारा नहीं। आप चाहे तो जिला समाज कल्याण विभाग में भी एप्लीकेशन दे सकते हैं, ठीक है, चाहे कॉलेज में एप्लीकेशन दे दीजिए, ठीक है, बट ऑनलाइन करेक्शन इसमें नहीं होता है। आप चाहे तो स्वयं और अपना जो फॉर्म है लॉगिन करके देख लीजिए, उसमें हाई स्कूल का रोल नंबर सही करने का ऑप्शन कहीं पर भी आपको नहीं मिलेगा, ठीक है। तो इसके लिए आप एप्लीकेशन दीजिए। उसके बाद इन्होंने क्या बताया कि कॉलेज वाले कह रहे हैं कि फॉर्म को संशोधित करके लाइए, ठीक है। तो कॉलेज में कहाँ से आप फॉर्म संशोधित करके देंगे जब वहाँ पर ऑप्शन ही नहीं होगा, ठीक है। और यहाँ पर एक हज़ार रुपया भी तो आपको सही करा देंगे, ठीक है। इनसे कॉलेज वाले कह रहे हैं कि फॉर्म को संशोधित करके लाइए और एक हज़ार रुपये हमें दीजिए, तब हम आपका जो फॉर्म है वो सही करा देंगे। तो दोस्तों देख सकते हैं आप किस तरह से स्टूडेंट्स को यहाँ पर लूटा जा रहा है, ठीक है। आप देख सकते होंगे ये जहाँ तक स्टूडेंट्स हैं ये प्राइवेट कॉलेजेस के ही होंगे, 99% चांसेस यही है कि प्राइवेट कॉलेजेस वाले ही इस तरह की हरकतें दिखाते हैं, जबकि सभी को पता है कि हाई स्कूल का जो रोल नंबर है वो ऑनलाइन करेक्शन नहीं होता है, केवल और केवल आपको कॉलेज या फिर समाज कल्याण विभाग में एप्लीकेशन देना होती है, वो चीज़ ऑटोमेटिकली सही हो जाती है। ये कई सारे स्टूडेंट्स के साथ ऐसी प्रॉब्लम्स आती हैं, बट इसमें ऑनलाइन करेक्शन नहीं होता है। पैसे आपसे बेवजह मांगे जा रहे हैं। यदि किसी भी स्टूडेंट्स के साथ ऐसा हो रहा है, पैसे मांगे जा रहे हैं करेक्शन के नाम पर, तो आप उसकी जो शिकायत है वो जिला समाज कल्याण अधिकारी से कीजिए या डीएम से कीजिए, किसी से भी कीजिए, बट पैसे देने की इसमें कोई ज़रूरत नहीं होती है। किसी भी कॉलेज में पैसे नहीं मांगे जाते हैं, बट फिर भी दो चार कॉलेज ऐसे निकल आते हैं जो कुछ ज़्यादा ही, अब आप समझ गए होंगे आगे क्या बोल रहा हूँ मैं। इसके बाद देख सकते होंगे एक और भाई का यहाँ पर कमेंट्स है, बीए फाइनल ईयर में गत वर्ष का कॉलम भरते समय, बीए फाइनल ईयर के स्टूडेंट्स हैं और प्रीवियस ईयर का कॉलम भरते समय ये पूछ रहे हैं बीए फर्स्ट ईयर या और सेकंड ईयर का टोटल नंबर पड़ेगा, तो ये आप स्वयं समझ सकते हैं, ठीक है। बीए फाइनल ईयर के स्टूडेंट्स हैं, ठीक, तो इनको यहाँ पर बीए सेकेंड ईयर के, ठीक है, केवल और केवल बीए सेकेंड ईयर के मार्क्स आपको फिल करना है, ठीक। जो भी यहाँ पर ये भाई हैं इनको फाइनल ईयर के ये स्टूडेंट्स हैं, तो केवल और केवल प्रीवियस ईयर यानी कि एक साल का ही कॉलम आपको फिल करना होता है, यानी कि एक साल के ही मार्क्स वहाँ पर आपको फिल करना है। बीए सेकेंड ईयर के आपको मार्क्स फिल करना है, ठीक है। बीए सेकेंड ईयर के मार्क्स आप फिल कर दीजिए, दोनों साल के मार्क्स फिल नहीं करना होते हैं। जब आप पीजी में जाते हैं तब वहाँ पर आपको तीनों साल के मार्क्स फिल करना होते हैं, ठीक है। तो प्रीवियस ईयर में केवल एक साल के मार्क्स आपको फिल करना है। जो क्लास है, जिस क्लास में आप हैं, मान लीजिए आप सेकेंड ईयर में हैं तो आप फर्स्ट ईयर के फिल करेंगे, और यदि आप फाइनल ईयर में हैं तो आप सेकेंड ईयर के मार्क्स जो हैं वो फिल कर देना है। तो दोस्तों इसी तरह से जुड़ी लेटेस्ट अपडेट के लिए आप हमारे साथ बने रहिएगा। Thank you so much for watching this video.